नमस्कार, maay mavali Hindi samachar में आपका स्वागत है और मैं हूं शेख इस्माइल। दर्शकों, हम 60-70 दशक की बात करते हैं तो उस वक्त राज्य, जिला, शहर, मंडल और गांव किस तरह से थे और आज शिक्षा के क्षेत्र में किस तरह से है, ये जानेंगे। पहले सरकारी ऑफिसर जहां कार्यरत रहते थे वहां पर अपना गुजर बसर करते थे और खास करके विद्या के भगवान यानी टीचर, टीचरों को मान सम्मान से भरपूर, मान सम्मान तो भरपूर मिल जाता था और आज भी मिल जाता है। हाँ, टीचरों का गुजर बसर गांवों में नहीं बल्कि श-, तरक्की के शहरों में और मॉडल सिटी में होता है। अब क्योंकि तनख्वाह के बढ़ने से सुकून की जिंदगी की तलाश में होते हैं, इनके बच्चे भी सरकारी पाठशाला में नहीं पढ़ते बल्कि निजी स्कूलों में उच्च फीस देकर पढ़ाया जाता है, यानी मोटी रकम देकर पढ़ाया जाता है। हालांकि तेलंगाना में हर पाठशाला अंग्रेजी मीडियम हो चुकी है, फिर भी पढ़ाई निजी स्कूलों में पढ़ाया जाता है इनके बच्चों को। हाँ, ये शिक्षक पढ़ाते हैं वहाँ पर इनके बच्चे नहीं पढ़ते क्योंकि इनके शिक्षा पर विश्वास नहीं है या तो फिर ये इस काबिल नहीं है, ये एक सवाल, अ, उठता है। और फिर भी गरीब के बच्चे जो है पढ़कर अपना उच्च मुकाम हासिल कर लेते हैं। यानी सरकारी नौकरी करने वाले मंडल केंद्र में कार्यरत ऑफिसर कोई भी नहीं रहते यहाँ पर। आदिलाबाद शहर से आवक जावक करते हैं, सिर्फ पुलिस डिपार्टमेंट ही bela केंद्र में मौजूद रहते हैं। अब हाल ही में, हाल ही की बात देख लीजिए, कुछ टीचरों ने आरटीसी डिपार्टमेंट को एक याचिका सौंपी। टीचरों ने उस याचिका में साफ तौर पर कहा है कि हमें आदिलाबाद से bela के लिए स्कूल टाइमिंग के अनुसार एक सेपरेट यानी बस दिया जाए, क्योंकि आने जाने में वक्त बीत जाता है। और ये तो सही है, स्कूल में पहुंचते टीचर 11 बजे और स्कूल से निकलते हैं शाम के 3 बजे, दोपहर के 3 बजे। आने जाने में थक हार कर ऐसे वैसे पहुंच जाते हैं। अब सवाल उठता है कि इस भाग दौड़ के सफ़र में विद्या का प्रसार किस तरह से करते होंगे। और ये सोचने की बात है कि ये एक बात है कि जहां टीचर पढ़ाते हैं वहां से 8 या 10 किलोमीटर की दूरी पर इन लोगों को रहना चाहिए, हालांकि उसी गांव में अपना गुजर बसर करना चाहिए। चलिए, ऐसा नहीं होता है, वो गांव छोटा है फिर भी कोई सहूलत नहीं होती है, तो एक 8-10 किलोमीटर की दूरी पर। और सुबह शाम बच्चों के माता वहाँ पर रहकर सुबह शाम बच्चों के माता पिता को मिलकर छात्रों की शिक्षा पर ध्यान देना या तो उसके लिए विचार करना, ऐसा करना चाहिए। लेकिन अब टीचर बड़े शान से विनती पत्र, विनती पत्र के दौरान कह रहे हैं कि हम शहर में ही रहेंगे और हमें स्पेशल बस भी चाहिए। हालांकि इन्हें मोटी तनख्वाह के साथ साथ अलग से एच आर ए भी दिया जाता है। अब एच आर ए यानी एच आर ए यानी क्यों दिया जाता है? ये एच आर ए क्या है? हाउस रेंट अलाउंस, ये एक भत्ता है जो नियुक्ता अपने कर्मचारियों को उनके घर का किराया चुकाने के लिए दिया जाता है। अब देखिए, सरकार घर तक का किराया भी इन लोगों के दे रही है, फिर भी इन लोगों को जहां पर कार्यरत है वहां पर रहने में दिक्कत है, फिर भी इन्हें रहने में ज़्यादा दिक्कत महसूस हो रही है। यानी एच आर ए कर्मचारी के वेतन का एक हिस्सा होता है और ये टैक्सेबल होता है। अब यही कर्मचारी लोग नारे लगाते हैं कि पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया। ये सिर्फ कहने के लिए नारा है, बल्कि कर्मचारी न पढ़ा रहे हैं ना ही बढ़ने दे रहे हैं, क्योंकि आने जाने में ही इनका वक्त लग जाता है। हमने आपको इसके पहले बताया था कि पाठशाला का टाइमिंग नौ से बारह, नौ से चार तक होता है। बच्चे तो ठीक ठाक वक्त पर पहुंच जाते हैं, लेकिन टीचरों का कोई टाइमिंग नहीं है। इसके पहले भी हमने बताया था, ये हमने आपको पिछले कुछ दिनों में लगातार एक पंद्रह दिन लगातार बताया था और आज आगे भी आपको बताते रहेंगे कि शिक्षा के लिए bela मंडल में कितना महत्व दिया जाता है। धन्यवाद।